Hello everyone, how are you. आज हम करेंगे पाठ पाँच, बरगद सा पिता। तो सबसे पहले हम इस प्यारी सी कविता को पढ़ेंगे, रीड करेंगे, फिर इसका मतलब समझेंगे और फिर इसके प्रश्न उत्तर करेंगे। तो आइए हम शुरू करें। बरगद के तरु जैसा बापू तेरा संघना साया, मैं हूँ तेरी प्यारी लाडो तू मेरे सरमाया। बाहों के झूलों में लेकर तूने लाड लड़ाए, लालन पालन में अम्मा संग तूने हाथ बटाए। हम आपस में भाई बहन जब नोक झोंकते करते, तेरी लोक अदालत में तब सही फैसले होते। अंदर संयम प्रेम प्यार का पाठ तूने पढ़ाया, कभी प्यार से कभी डांट से जीना हमें सिखाया। बरगद के पत्तों सम तेरे हाथ है रक्षा करते, देते देते बेटियों को हाथ कभी ना थकते। बरगद बापू तेरी दाढ़ी की सौगंध मैं खाऊं, दाग ना लगने दूंगी इसको हरदम लाज बचाऊं। बरगद सी ठंडी छाया को सदा सदा हम पाए, तेरी शुभ संस्कारों से जीवन सफल बनाए। तो बच्चों देखा आपने, ये कविता बड़ी ही सुंदर और बड़ी ही प्यारी है। इस कविता में कवित्री ने अपने पिता की तुलना बरगद के वृक्ष से की है। बरगद का जो वृक्ष होता है वो बहुत बड़ा, विशाल और घना होता है और इसकी छत्र छाया में बैठने से सूरज की किरणें नहीं लगती, यानी कि हमें तेज धूप नहीं लगती। तेज धूप के बावजूद भी हमें ठंडक का ही एहसास होता है। तो इन दो पंक्तियों में क्या कहा गया है कि ठीक इसी प्रकार जिस तरह की एक बड़ा विशाल बरगद का वृक्ष होता है, तो पिता का भी साया बहुत बड़ा, विशाल और घना होता है। चाहे जितना भी, जितनी भी जीवन में कठिनाइयाँ, मुसीबतें हों, इस चीज़ का प्रभाव एक बच्चे या एक लड़की को अपने ऊपर महसूस नहीं होने देता। यहाँ पे कड़ी धूप से मतलब है कि जीवन के कष्ट, इतना जो भी कष्ट हो, कड़ी धूप में जिस तरह बरगद हमें अपनी छत्र छाया प्रोवाइड करता है, हमें अपनी छत्र छाया देता है ताकि हम उसमें बैठ के आराम कर सकें, उसी तरह एक पिता भी चाहे जीवन की कोई भी कठिनाई हो, अपने बच्चों पर और अपनी लड़की पर उस चीज़ का साया नहीं पड़ने देता। वो अपने बाहों के झूलों में अपनी लाडली को खूब झुलाता है, गोद उठा उठा कर खेल खिलाता है और उस बच्चे की लालन पालन करता है उस बच्चे की माँ के संग संग। हम और हम जब आपस में भाई बहन कभी भी लड़ते हैं या नोक झोंक करते हैं, तब सही गलत का फैसला बापू की अदालत में ही होता है।
और बापू ने अपनी बच्चों को, अपनी बिटिया को क्या सिखाया है? आदर करना दूसरों का, कंट्रोल रखना अपने ऊपर, प्रेम प्यार से दूसरों के संग रहना, प्रेम प्यार की भाषा बोलना। तो यह सब चीज़ उन, इस बिटिया के बापू ने उसे सिखाया है, कभी डांट से तो कभी प्यार से। बरगद के पत्तों सम तेरे हाथ है, तो यहाँ पे बापू के हाथों को बरगद के पत्तों जैसा, सम मतलब जैसा, तो बरगद के पत्तों जैसा बापू के हाथ है। जिस तरह बरगद के पत्ते फैल कर कड़ी धूप नहीं लगने देते, इसी तरह जब तक बापू का हाथ बच्चे के सिर पे है तो उसे कोई भी खतरा उसके आसपास भी मंडरा नहीं सकता। और वो बापू है जो एक पिता होता है, अपनी बेटी को बहुत देता है और देते देते वो कभी भी थकता नहीं है। आगे बेटी क्या कह रही है अपने पिता से कि वह कभी भी, वह कसम खाती है कि वह कभी भी अपने पिता के इज्जत पर दाग नहीं लगने देगी। और जिस तरह बरगद की ठंडी ठंडी छाया होती है, उसी तरह एक पिता की भी छाया ठंडी और बहुत मतलब बहुत ज़्यादा आरामदायक होती है और इस, यह साया हमारे सिर पे हमेशा रहे और अपने बापू के दिए हुए संस्कारों से ही हम अपने जीवन को सफल बना सकते हैं। इसलिए हमारे पिता का हाथ हमारे सिर पे हमेशा हमेशा के लिए रहे। अब हम करेंगे अभ्यास। सबसे पहले हम करेंगे शब्दार्थ। तो चलिए शुरू करें। तरु पेड़, संगना घना, बापू पिता, नोक झोंक छेड़खानी झड़प, सम समान बराबर मतलब जिसके जैसा कुछ हो, साया छाया, फैसला निर्णय सॉरी निर्णय, अदालत न्यायालय। अब हम करेंगे इस पाठ के प्रश्न उत्तर। सबसे पहला प्रश्न, क्वेश्चन नंबर वन, इस कविता में बरगद की तुलना किससे की गई है? उत्तर, इस कविता में बरगद की तुलना बापू से की गई है। क्वेश्चन नंबर टू, भाई बहनों की नोकझोंक का फैसला कहाँ होता है? उत्तर, भाई बहनों की नोकझोंक का फैसला बापू की अदालत में होता है। प्रश्न तीन, पिता ने अपनी लाडली को क्या सिखाया? आंसर तीन, पिता ने अपनी लाडली को आदर, संयम और प्रेम पाठ का पाठ सॉरी प्रेम प्यार का पाठ सिखाया। क्वेश्चन नंबर फोर, पिता के हाथों की तुलना किससे की गई है? उत्तर, पिता के हाथों की तुलना बरगद के पत्तों से की गई है। क्वेश्चन नंबर फाइव, बेटी क्या सौगंध खाती है? उत्तर, बेटी यह सौगंध खाती है कि वह अपने बापू की दाढ़ी में कभी कोई दाग नहीं लगने देगी और उनकी इज्जत की हमेशा हिफाजत करेगी।
अब हम करेंगे अर्थ समझते हुए वाक्यों में प्रयोग करो। हाथ बटाना, सहायता करना। सूरज घर के कामों में अपनी माँ का हाथ बटाता है। सौगंध सॉरी सौगंध खाना, कसम खाना। राजू ने गलत काम नहीं करने की सौगंध खाई है। लाज बचाना, इज्जत का इज्जत का ध्यान रखना। माँ बाप की लाज बचाना बच्चों का फर्ज होता है। अब हम करेंगे सरलार्थ करो। आदर संयम प्रेम प्यार का तूने पाठ पढ़ाया, कभी प्यार से कभी डांट से हमें जीना सिखाया। तो सरल भाषा में इसमें क्या कहा गया है कि बापू तुमने हमने हमें आदर संयम और प्रेम का प्रेम प्यार का पाठ पढ़ाया है, कभी प्यार से तो कभी हमें डांट से जीना सिखाया है। कुल मिलाकर तुमने हमें अच्छे तुम तुमने हमें अच्छे गुण डालकर एक अच्छा इंसान बनाने की कोशिश की है। अब हम करेंगे समान अर्थ वाले शब्द लिखो। तरु, पेड़, वृक्ष, हाथ, हस्त, कर, बापू, पिता, जनक, सौगंध, कसम, शपथ, अम्मा, माँ, माता। सर्वनाम भरो। मैं हूँ तेरी प्यारी लाडो, तू मेरा सरमाया। हम आपस में भाई बहन जब नोक झोंकते करते, देते देते बेटियों को तेरे हाथ कभी ना थकते। नए शब्द बनाओ। आधा प और यह, प्यारा, न्यारा। म, आधा म और पूरा म, अम्मा, निकम्मा। त त स, पत्ता, सत्ता। न ध सौगंध, सुगंध। आधा स और क, संस्कार, बहिष्कार। अब हम करेंगे अपने पिता के बारे में पांच वाक्य लिखो। मेरे पिता का नाम सुरेश अग्रवाल है। वह एक सरकारी नौकरी करते हैं। वह मुझे प्यार से सोनू बुलाते हैं। वह सुबह जल्दी उठते हैं। वह मुझे बहुत प्यार करते हैं। तो यह आपका पाठ यहीं पे ख़त्म होता है और पाठों के लिए ज़रूर हमारा चैनल विज़िट कीजिए। Thank you very much everyone. Bye bye.